साथियों, असम का इतिहास अपने आप में भारत की यात्रा और संस्कृति की एक अनमोल विरासत है। हम अलग-अलग विचारों विचारधाराओं को, समाजों संस्कृतियों को, आस्थाओं परंपरा को एक साथ जोरते हैं। वहोम राज में सब को सांस लेकर बनें, शिव सागर, शिव देउल, देवी देउल और विश्णु देउल आज भी इसके उदाहरन है। लेकिन अगर कोई तलवार के जोर से हमें जुकाना चाहता है, हमारी सांस्वत पहचान को बदलना चाहता है, तो हमें उसका जवाब देना भी आता है। असम और पुर्वत्तर की धरती इसकी गमा रही है। असम के लोगों ने अनेकों बांगर तुरकों, अफगानों, मुगलों के आकणबडों का वुकाबला किया। और आकणमर कारियों को पीछे ख़देडा, अपनी पूरी ताकत जोग कर, मुगलों ने गोहाटी पर कबजा कर लिया था। लेकिन फिर एक बार लासित गौर्फुकंज से योद्धाये अरत्याचारी मुगल सल्तनत के हाथ से गोहाटी को आजाद करवा लिया। अवरंग जेब ने हार की उस कालिक को मिठाने की हर मुम्कीर कोशिश की लेकिन वो हमेशा हमेशा असपली रहा। वीर लासित बार्फुकंज ने जो वीरता दिखाई सराई घाट में जो साहस दिखाया। वो मात्र भूमी के लिए अगाद प्रेम की प्राकास्ता भी थी। असम ने अपने सामराज्य के एक एक नागरिक को जरुत पढ़ने पर अपनी मात्र भूमी की रच्छा के लिए तयार किया था। उनका एक एक युवा अपनी माटी का सिपाई था। लासित बॉर्फुकंज जैसा साहस उनके जैसी निडरता यही तो आसाम की पहचान है। और इसलिए तो हम आज भी कहते हैं हुनी साने लोरा होत। लासी तोरा को था। मुगोल बिजोईवीर इतिहा है लिखा। अर्थात बच्चों तमने सुनी है लासित की गाता मुगल बिजोईवीर का नाम इतिहास में तर्ज है। जात क्यों हमारे हजारों वर्षों की जिवंतता हमारे पराक्रम की निरंतता यही भारत का इतिहास है। लेकिन हमें सद्यों से यह बताने की कोशिश की गई कि हम हमेशा लूटने पिटने वाले हारने वाले लोग रहे हैं। भारत का इतिहास सिर्फ गुलामी का इतिहास नहीं है। भारत का इतिहास योद्राओं का इतिहास है। विजे का इतिहास है। भारत का इतिहास अत्याचाईयों के विरुत्त अभुत्पुर्वर्शावर्य और पड़ाक्रम दिखाने का इतिहास है। भारत का इतिहास जय का है। भारत का इतिहास जंग का है। लेकिन दुर्भाग्य से हमें आजाजी के बाम। वही इतिहात पढ़ाया जाता रहा जो गुलामी के कालखण में साजी सन रचा गया था आज अधिके बाद जरुरत थी हमें गुलाम बनाने वाले विदेश्यों के एजन्डे को बदला जाए लेकिन ऐसा नहीं किया गया देश के हर कौने में माभारती के भी माभारती के भी बेटे बेटियों ने कैसे आतताईयों का मुकाबला किया अपना जीवन समर्पिच कर दिया इस इतिहास को जान बुच करके दबा दिया गया क्या लासित बार्फुकन का सोर्य माइने नहीं रखता क्या क्या देश के संस्कृति के लिए पहचान के लिए बुंगलों के खलाब युद्ध में लड़ने वाले असम के हजारों लोगों का बनिदान कोई माइने नहीं रखता हम सब जानते हैं कि अत्या चारों से भरे लंबे कालखन में अत्या चारियों पर विजई की भी हजारों गाता है जय की गाता है त्याक की दाथा है तर्पन की गाता है उन्हीं त्याहस के मुख्य धारा ने जगह न देकर पहले जो गल्ती हुई अब देश उसे सुधार रहा है यहां दिल्ली में हो रहा यह आयोजन इसी का प्रतिबीम्ब है और मैं हैमन ताजी और उनकी पूरी टीम को बढ़ाई देता हूं कि यह कारकम दिल्ली में किया बीर लासित बारफुकन की शार्यगाथा जादा से जादा लोगों तक पहुँचाने के लिए असम सरकार ने कुछी दिन पहले एक मुजियम बनेने का एलान किया है मुझे बताया गया है कि हमन ताजी की सरकार ने असम के इतिहासिक नायकों के सम्मान में एक मेमोरियल तयार करने की भी योजना बनाई है निच्चही ऐसे प्रयासों से हमारी युवां और आने वाली पीडियों को भारत की महान संस्कृति को जादा गहराई से समझने का आउसर मिलेगा असम सरकार ने अपने वीजन से जन जन को जोड़ दे के लिए एक थिम सौंग भी लौज किया है इसके बोल भी बहुत अध्बूत है ओहो मार अकाखोर ओहो मार अकाखोर भूटा तोरा तुम्हीं हाँ हो और हो कोटी पोरी भाखा तुम्हीं यानि असम के अकास का दूरता ना तुम हो साहर शक्त की परिभाशा तुम हो वाकई वीर लासित बोर्फुकन का जिवन हमें देश के सामने उपस्तिक कई वर्तमान चुनाउतियों का डट कर सामना करने की प्रेणा देता है उनका जीवन हमें प्रेणा देता है कि हम व्यक्तिक अच्ष्वार्थों को नहीं देश हीत को सरवच्च प्रात्विक्ता दे उनका जीवन हमें प्रेणा देता है कि हमारे लिए परिवार वाद भाई भतेजा वाद नहीं बलकि देश सबसे बड़ा होना चाहिए कहते हैं कि राष्ट रख्षा के लिए अपनी जिम्मेदारी न निभा पाने पर वी लासित ने मुमाई को भी सजा दी थी